सहारनपुर में तीतरों में लोगों को सुरक्षा के प्रति जागरूक करने के उद्देश्य से जागरूकता अभियान चलाया गया। जागरूकता अभियान के दौरान जहां लोगों को हेलमेट व सीट बेल्ट को लेकर जागरूक किया गया तो वहीं तीतरों कोतवाली थानाध्यक्ष प्रमोद कुमार ने चेकिंग के दौरान पचपन सौ रुपए के चालान भी काटे। सहारनपुर के तीतरों से संवाददाता अब्दुल्ला खान की ये रिपोर्ट। नशा नहीं, रोज़गार दो, गैरसैंण स्थानीय राजधानी हो के बैनर तले गैरसैंण में आमरण अनशन पर बैठे चार आंदोलनकारियों को बीते सोमवार को पुलिस प्रशासन द्वारा जबरन उठा लिया गया था, जिसके बाद चारों आंदोलनकारियों को दून मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया है। वहीं आंदोलनकारियों का कहना है कि मानवाधिकार दिवस की रात सरकारी तंत्र ने मानवाधिकार की हत्या कर आंदोलन को कुचलने का काम किया है। गैरसैंण को स्थानीय राजधानी बनाने की मांग समेत अपनी अन्य मांगों को लेकर आंदोलनकारी गुरुवार से गैरसैंण में भूख हड़ताल पर बैठे हुए थे, जिन्हें चमोली प्रशासन द्वारा जबरन उठाकर दून मेडिकल कॉलेज में भर्ती किया गया है। Bureau report, crime story.
देखिए, वो पूरी तरीके से निंदनीय है, अलोकतांत्रिक है, क्योंकि इससे पहले भी हुआ है और सुप्रीम कोर्ट ने रामदेव जी के प्रकरण में ये गाइडलाइंस दी है कि रात को किसी को भी आप परेशान नहीं कर सकते, प्रशासन नहीं छू सकता। दूसरी बात यह है कि हम लोग पूरी तरीके से अहिंसक तरीके से आंदोलन को कर रहे थे। माननीय मुख्यमंत्री जी दो दिन में गैरसैंण छोड़ के वापस चले आए। इन्होंने बोला था हम पाँच दिन के सत्र चलाने गए। उसके बाद भी हम लोग चुपचाप वहाँ बैठे हुए अनशन कर रहे। एसडीएम महोदया आई और उन्होंने जो है, और उन्होंने ये नहीं बताया कि क्या वजह है, क्या नहीं है। वो बोल रही आपका स्वास्थ्य खराब है। हमने पूछा कि डॉक्टर कहाँ है, तो बोल रही मैं बता रही हूँ कि स्वास्थ्य खराब है। तो अब हमें तो ये पूछना है इस सरकार से कि क्या एसडीएम को आपने स्वास्थ्य का काम दिया, डॉक्टर का काम सौंप दिया, क्या तहसीलदारों को आपने सौंप दिया, पुलिस को सौंप दिया? तो सबसे पहले तो हम लोग इस्तीफा मांगते हैं डीएम चमोली, एसपी चमोली का। और हम ये पूछना चाहते हैं माननीय त्रिवेंद्र सिंह रावत जी से कि आप बताइए, सत्रह साल हो गए, आपके पास सत्तावन विधायक हैं, आप कब तय करेंगे कि पहाड़ की राजधानी पहाड़ में हो? अब कब दोबारा और मौका मिलने वाला है? हम तो चाहते हैं कि आप तुरंत ये घोषणा करें, क्योंकि आप जो है आपसे बहुत अपेक्षाएं हैं। आप देख सकते हैं कि आंध्र प्रदेश और तेलंगाना अलग हुए और तेलंगाना को अलग राजधानी अस्थायी मिली और विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश को तुरंत अस्थायी राजधानी मिली है। आप देख सकते हैं कि झारखंड और छत्तीसगढ़ जब उत्तराखंड बना था उसी समय उनको अस्थायी राजधानी मिली। ये उत्तराखंड का दुर्भाग्य है कि अभी तक उत्तराखंड एक राजधानी के लिए लड़ रहा है। ये कितनी कितनी दुर्भाग्यपूर्ण बात है। तो मेरा आप सभी लोगों से अपील है कि ये संघर्ष और ये अनशन, ये लड़ाई तब तक जारी रहेगी जब तक गैरसैंण हमारी राजधानी नहीं बन जाती। हम लोग जो है यहाँ से नहीं हटेंगे, हमारा अनशन चलता रहेगा, हमारा आंदोलन चलता रहेगा।